जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही भाई यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। अभी हम बात करने वाले हैं कल के जो दिन खेला जाएगा, मीन्स आज के जो दिन में मैच खेला जाएगा नमीबिया वर्सेस युगांडा के बीच में, उस ओडीआई को लेके अभी हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बता दूं, अभी जो हम बात करेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में आपको जो भी बदलाव दिखेंगे उसका अपडेट सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिखेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाने हैं। अब आइए हम बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले विनिंग परसेंटेज को लेके। तो नमीबिया की यहाँ पे विनिंग चांसेस जो है वो तकरीबन आपको दिख जाएंगे 73% के आसपास। वहीं अगर युगांडा को लेके बात कर लें तो इसके विनिंग चांसेस आपको 27% के आसपास दिखने वाले हैं। ये 73 को मैं दोस्तों 83 या 93 बोल सकता था, लेकिन इनके जो दो बड़े स्टार प्लेयर हैं इरेस्मस और दूसरा आपको दिख जाएंगे यहाँ पे जे जे स्मिथ, वो मोस्ट प्रोबेबली पहले ओडीआई नहीं खेले तो यहाँ पे आपको दूसरे ओडीआई में भी मिसेस आउट देखने को मिल सकता है। अगर वो दोनों खेलेंगे तो हमारे लिए, लिए वाइटल कैप्टन वीसी का ऑप्शन बन जाएंगे, तब फिर हम उसको कैप्टन वीसी फाइनल टीम में तैयार करके लेके चले जाएंगे। आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि कल जो मुकाबला खेला गया था दोनों टीम के बीच में, वहाँ पे दोनों टीम ने कैसा प्रदर्शन किया था। तो यहाँ पे पहले युगांडा बल्लेबाजी करते हुए 68 रन किए हुए थे। अब इससे ऐसा नहीं समझिएगा आप लोग कि युगांडा की टीम इतना ही कम रन करेगी, ये टीम है जो 170-80 रन कर सकता है अपने दिन। यहाँ पे बल्लेबाजी में सिमोन को देखिए 24 किए हुए थे। इसके अलावा यहाँ पे आपको दिख जाएंगे हासिया 0, केनिथ वाइसवा 0 रन किए थे। इसके अलावा मसाबा 3 रन किए हुए थे, फ्रैंक अकवानसवा 9 रन किए हुए थे, नकरानी 5, रियाजत अलीसा 12, फ्रेड एचलिम 1 रन, इसके अलावा हेनरी ससियोंदो 1 रन, जुमा मियाजी 2 और यहाँ पे एगा मिडे ने किए थे 1 रन। गेंदबाजी में जेफ रेलिंग 8 ओवर 35 रन 2 विकेट, बेन सिंकोंगो 5 ओवर 20 रन 2 विकेट, लीचर 5 ओवर 6 रन 3 विकेट, कार्ल ब्रिस्टॉक 4 ओवर 2 मैदान 2 रन 2 विकेट। उसके अलावा आपको यहाँ पे दिख जाएंगे सोलोमन 1 ओवर 5 बॉल 1 मैदान 4 रन 1 विकेट। बल्लेबाजी में बात कर लेंगे तो यहाँ पे बार्ड के हुए थे 4 रन, इसके अलावा यहाँ पे लोहान के हुए थे 0, क्रेग विलियम्स जो कि 1 रन बल्लेबाजी करने आए थे वो 36 के हुए थे। इसके बाद जे निको लॉफ्टी ईटर 9 किए हुए थे, कार्ल यहाँ से 14 रन किए हुए थे। अगर गेंदबाजी देखिएगा युगांडा की तरफ से तो नकरानी 6 ओवर में 1 मैडन देके 22 रन देके 1 विकेट लिए हुए थे। इसके अलावा जुमा मियाजी 5 ओवर 10 रन दिए हुए थे, रिचर्ड 3 ओवर 8 रन 1 विकेट, केनिथ वाइसवा 1 ओवर 9 रन 0 विकेट, रियाजत अली शाह 2 ओवर 20 रन 0 विकेट। अगर आप डेथ बॉलिंग को लेकर युगांडा की तरफ से बात करोगे तो आपको दिखेंगे नकरानी, इसके अलावा आपको दिख जाएंगे यहाँ से रियाजत अली शाह और कभी कभार आपको केनेथ वैसवा दिख जाएंगे।
बात करेंगे अगर हम नमीबिया की तरफ से डेथ बॉलिंग में, तो यहाँ पे आपको दिखेंगे जे फ्रेलिंग और बेन सिंकोंगो। एक बार ध्यान से सुनिएगा आप लोग, आपको जो दिखेंगे रूबेन ट्रम्प मेलन, ये फिलहाल एज ए बैट्समैन खेल रहे हैं। इस बात को ध्यान में लेकर चलना है, इनको साइड स्ट्रेन है, समझ से परे डिसीजन है कि ये एज ए बैट्स बैट्समैन क्यों खेल रहे हैं, जबकि ये प्रॉपर गेंदबाज हैं, थोड़ा बहुत बल्लेबाजी कर लेते हैं। अब आइए हम देखते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके, और आपको मैं बता दूं पिच रिपोर्ट को लेके कि अगर यहां से आपको दिख जाएंगे नमीबिया की टीम की पहले बल्लेबाजी आते हुए, तो आप बोर्ड पे जो है 250 के आसपास का टारगेट उम्मीद करके चल सकते हो। अगर इरेस्मस स्मिथ खेलें तो 250 260 के आसपास में आप लोगों को टारगेट देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर वो दोनों नहीं खेलते हैं तो 225 से लेकर 250 के बीच में देखने को आपको मिलेगा टारगेट। अगर युगांडा पहले बल्लेबाजी करती है तो आपको 150 से लेकर 200 के बीच में टारगेट देखने को मिल सकता है। अब आइए हम अपने बात करते हैं फैंटेसी टीम को लेके। विकेट कीपर सेक्शन में बात करेंगे तो विकेट के पीछे मैंने अपने टीम में ट्राई किया है फिलहाल यहाँ से जे निको लॉफ्टी ईटन को। आप लोग चाहो तो यहाँ से एच एल एम को ट्राई कर सकते हो मिनी जी एल जी एल में, और यहाँ से आप लोग यहाँ से ट्राई कर सकते हो। आपको दिखेंगे लोहान, इनको भी मिनी जी एल जी एल में ट्राई कर सकते हो, ओपन करेंगे प्लस ये आपको विकेट कीपिंग से ही पॉइंट निकाल कर दे सकते हैं। इसके अलावा इरेस्मस अगर खेलते हैं तो हम जरूर ट्राई करेंगे। फिलहाल मैंने यहाँ से सिमोन को ट्राई किया, एस वार्ड को ट्राई किया, यहाँ से क्रेग विलियम्स को ट्राई किया, फिर उसके अलावा मैंने यहाँ पे कार्ल ब्रिस्टॉक को ट्राई किया हुआ है। अब आइए ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने नकरानी को ट्राई किया। इसके अलावा अगर स्मिथ खेलेंगे तो मेरे लिए मस्ट पिक होंगे। फिलहाल मैं इनको ड्रॉप किया हूँ। जे फ्रेलिंग को मैंने लिए और रियाजत अली शाह को मैंने ट्राई किया हुआ है। बात करेंगे बॉलिंग में, रूबेन को ट्राई नहीं करना है क्योंकि आप एज ए बैट्समैन खेल रहे हैं, कब इनको लेके गेंदबाजी न्यूज़ निकलता है ये देखने वाली बात होंगी। इसके अलावा मैंने ऐसे बर्नेट को लिए और मैंने अपने टीम में ट्राई किए हुए हैं यहाँ से लीचर को। आप लोग किसको ट्राई कर सकते हो? यहाँ से आपको दिख जाएंगे सबसे डिफरेंशियल पिक, आपको दिखेंगे सोलोमन। सोलोमन को आप जरूर ट्राई कीजिएगा, इनके ऊपर किसी का ध्यान नहीं रहेगा। ये आपको सात से आठ ओवर का गेंदबाजी करके दे सकते हैं और साथ में विकेट भी अच्छे खासे निकाल के दे सकते हैं, तो जरूर ध्यान रखिएगा सोलोमन का नाम। मैं कुछ ऐसा भी कर सकता हूँ अपने फाइनल टीम में, निकोल लॉफ्टी ईटन के जगह पर सोलोमन ले सकता हूँ और यहाँ पे मैं जाऊंगा, मान लो कि अगर ये तभी होगा जब यहाँ से युगांडा पहले बल्लेबाजी करेंगे, उस कंडीशन में मैं यहाँ से एच एल एम को ले लूँगा और साथ में देखिए मेरा टीम कुछ ऐसा बन जाएगा जहाँ पे मैंने इनके ये चार प्लस कार्ल पांचों गेंदबाज को ट्राई कर लूँगा और मैं चाहूँगा कि ये जो दोनों ऊपर के बल्लेबाज हैं ये ऑलमोस्ट मैच को कंप्लीट करके हमको दे दे। लेकिन फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे अपनी टीम से जो है सलोमन को ड्रॉप किए हुए हैं और मैंने यहाँ से लिए हैं जे निको लॉफ्टी ईटन को। मेरे पास बचते हैं यहाँ से ग्यारह क्रेडिट, ग्यारह क्रेडिट में मैंने फिलहाल के लिए अपनी टीम में हैंडी ससियोंदो को लिए हुए हैं। आप लोग एक बात और ध्यान रखिएगा कि यहाँ से आप लोग अगर कुछ रिस्क अफोर्ड कर सकते हो तो सिमोन को जगह पे आप लोग यहाँ पे के वैसवा को ट्राई कर लीजिएगा, टैलेंटेड प्लेयर है और आपको विकेट के विकेट भी निकाल के दे देगा और गेंदबाजी में तो जो देगा देगा ही, लेकिन बल्लेबाजी में वन डाउन करने के लिए आता है बैटिंग में, तो हमेशा ये एक अच्छे पिक बन जाएंगे आपके लिए। अब टीम प्रीव्यू अगर देखूं तो मैंने जो विकेट के पीछे लिया हुआ है जेनिको लॉफ्टी ईटन, बैटिंग में एस बार्ड, क्रेग विलियम्स, ब्रिस्टॉक और के वैसवा को लिए। ऑलराउंडर से जे फ्रेलिंग, रियाजत अली शाह, डी नकरानी को लिए। बॉलिंग में सिकोंगो, हेनरी ससियंडो और डी लीचर को मैंने ट्राई किया हुआ है।
बात करेंगे कैप्टन वीसी को लेके, तो ये चार आपको ये तीन दिख जाएंगे प्लस सिकोंगो, लीचे। और बैटिंग में अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो जरूर ध्यान रखिएगा इन तीनों को, जो कि आपको ये दोनों टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी देंगे। कार्ल ब्रिस्टॉक आपको बल्लेबाजी प्लस गेंदबाजी देंगे। जेनिको लॉफ्टी रिसेंटली अगर हम बात करेंगे तो नमीबिया की तरफ से डेविड विजे, फिर आपको दिख जाएंगे जी स्मिथ और आपको इरेस्मस। इसके अलावा अगर किसी ने पैकेज के रूप में काम किया हुआ है उनका नाम है जे निको लॉफ्टी इटन, तगड़े बल्लेबाज हैं। पहले बैटिंग में मिनी जीएल जीएल और स्मॉल लीग सभी जगह के लिए अच्छे खासे कैप्टन बीसी बन सकते हैं। और अगर सेकंड गेंदबाजी बल्लेबाजी करते हैं तो ये देखने वाली बात होती है कि अपने आप को गेंदबाजी में लाते हैं या फिर नहीं लाते हैं, क्योंकि टीम के कैप्टन भी यही हैं, फाइनल डिसीजन भी यही लेके जाएंगे। और मैं आपको एक बात और बताऊंगा यहाँ पे कि फिलहाल मेरे कैप्टन वीसी वाला जो कंपोजिशन है ना, वहाँ पे थोड़े से लक काम नहीं कर रहे हैं। अब देखो कल ही के मैच में आप देखिएगा कि आपको दिखेंगे जॉर्डन, मेरे को समझ में नहीं आया कि जॉर्डन को सिर्फ दो ही ओवर क्यों मिला, और दो ओवर भी मिला तो भाई इनको मतलब विकेट टेकर गेंदबाज विकेट नहीं लिए। तो परसों के मैच में देखोगे मुस्तफिजुर रहमान एक ऐसे गेंदबाज जो विकेट टेकर अपने आप में जाने जाते हैं, वो विकेट नहीं लिए। उससे पहले शार्दुल ठाकुर विकेट टेकर गेंदबाज विकेट नहीं मिल रहे हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कतें हमारे लक के साथ हैं। अननोन प्लेयर आके दो तीन विकेट ले जाते हैं और जो अच्छे जाने पहचाने गेंदबाज होते हैं वो उनको विकेट नहीं मिलता। मुंबई इंडियंस की तरफ से उठा लोगे तो आपको दिखेंगे जसप्रीत बुमराह विकेट लेस जा रहे हैं फिलहाल। आप जिस भी बड़ी टीम को देखो आप लोग यहाँ पे आरसीबी को तो सिराज विकेट लेस जा रहे हैं। तो ये थोड़ी सी दिक्कतें आ जाती है फाइनल टीम तैयार करने में। अब होता क्या है कि मान लो आप सेफ ऑप्शन के साथ जाओगे, जॉर्डन, सिराज, ये लोग ऑलमोस्ट सेफ ऑप्शन है, बुमराह। अब आपके अपोनेंट अपोनेंट ने कुछ ऐसा डिसीजन ले लिया जो कुछ अलग कर लिया, अब वो दो तीन विकेट ले लिया तो फिर हमारी टीम क्लिक नहीं करती है। वहाँ पे थोड़ा सा हम ब्लेम भी अपने ऊपर ले लेते हैं। कैप्टन वीसी भी हमारा रिसेंटली वीसी तो पता नहीं मैं जिसको दे रहा हूँ वो वीसी फ्लॉप ही चला जा रहा है, तो मैं ये ऑप्शन बिल्कुल आप लोगों के ऊपर छोड़ूंगा। फिलहाल स्मॉल लीग की बात करें तो मैं रिकमेंड करूंगा कि इन तीन में से ही किसी दो को कैप्टन वीसी ट्राई कीजिए। मैंने अपने स्मॉल लीग की टीम में फिलहाल के लिए कैप्टनसी दिया हुआ है जेफ फ्रेलिंग को, और वीसी मैंने फिलहाल के लिए अपनी टीम में दिया हुआ है बेन सिंह को। अगर मैं फाइनल टीम में कोई तबादली करूंगा, चेंजेस करूंगा तो अपडेट्स आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। और साथ में कुबेरा का डियो पिक्स हो, क्विंटो पिक्स हो, मैं सारा चीज़ आपको टेलीग्राम पे शेयर करने का पूरा कोशिश करूंगा। आइए देखते हैं लास्ट के आईपीएल मैच में हमारा कुबेरा का रिजल्ट क्या रहा था। तो यहाँ पे हम चलते हैं, देख लेते हैं आरसीबी वर्सेस चेन्नई के बीच में खेला गया था। डीओ वाले सेक्शन में जाते हैं, एक ऐसा सेक्शन जो मुझे बहुत पसंद है और मैं हमेशा यहाँ पे अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करता हूँ। अब देखिए पहले वाले सेक्शन को मैं खोलता हूँ तो यहाँ पे मुझे ग्लेन मैक्सवेल, विराट कोहली प्लेसेस, इसमें मुझे मैक्सवेल सबसे अधिक प्रॉफिट दिए। मैंने सभी जगह मैक्सवेल को लिए थे। सेकंड वाले में भी देखते हैं अपोनेंट किसको लिए थे, अपोनेंट गायकवाड़ प्लेसेस को लिए थे, यहाँ भी दस हज़ार रुपये आया था। फिर आप यहाँ देखिएगा तो यहाँ पे अपोनेंट लिए हुए थे ऋतुराज गायकवाड़ प्लेसेस, मैंने मैक्सवेल को लिया हुआ था, यहाँ पचहत्तर सौ रुपीज़ मुझे मिला हुआ था। फिर नीचे आइए, यहाँ भी आप देखोगे मुझे दस हज़ार रुपीज़ मिला हुआ था। फिर नीचे आ जाओगे मुझे यहाँ भी जो है वो पचहत्तर सौ रुपीज़ मिला हुआ था। फिर नीचे आ जाइए, यहाँ भी मुझे मिले हुए थे दस हज़ार रुपीज़।
ये मतलब ऐसा सेक्शन है ना जहाँ पे आप अगर थोड़ा समझदारी से खेलोगे ना तो दिन के आप चालीस हज़ार पचास हज़ार रुपीज़ निकाल सकते हो। अगर आपके पास थोड़ा सा टेक्निक्स है, थोड़ा सा आपकी जो है वो खेलने की जो तरीका है वो अपने अकॉर्डिंग अगर आप कॉल लेना सीख जाओगे तो आप यहाँ से अच्छा खासा निकाल सकते हो अमाउंट। अगर हम बात करेंगे कल नमीबिया वाले मैच को लेके तो यहाँ पे फिलहाल आपको जो दिखेंगे डियो और क्विंटो वाले सेक्शन में वो दिखेंगे जेनिको लॉफ्टी, इटॉन, इसके अलावा आपको दिख जाएंगे यहाँ पे हासिया, एसबार्ट, क्रेग विलियम्स और यहाँ पे सिमोन दिख जाएंगे। आप लोग क्या करना ना, यहाँ से या तो एस बार्ड को लेना या फिर क्रेग विलियम्स को लेना। मैं किसके साथ जाऊंगा वो मैं आप लोग को आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे बता दूंगा। इसका लिंक भी आप लोग को मैं दे दूंगा कहाँ पे, टेलीग्राम पे, किसका, कुबेरा का। बाकी उम्मीद करते हैं ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। और बुरा फेज है कभी कभी ऐसा आता है, और जब आता है तो भाई सब बुरे फेज में हम लोग को ऐसा भी नहीं कि डरना चाहिए, और अच्छे फेज में ऐसा भी नहीं कि हम लोग को बहुत ज़्यादा खुश हो जाना चाहिए। तो इस ये फेज भी बदलेगा, वक्त आगे जाएंगी, आप लोग का सपोर्ट मिलेगा और हम अच्छे से कम बैक करेंगे। तो ठीक है, आप लोग आराम से खेलिए, बाकी आप लोग खुद के अकॉर्डिंग अभी के मैचेस में चेंजेस कर सकते हो।